हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं किशोर तेजवानी, आप लोगों का मैथमेटिक्स मेंटोर। स्वागत करता हूं आपका आपके ही अपने Magnet Brains में, जो प्रोवाइड करता है 100% क्वालिटी और फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक। अगर आप लोग cbse board से, यूपी बोर्ड से, दिल्ली बोर्ड से, बिहार बोर्ड से, राजस्थान बोर्ड से, एमपी बोर्ड से, तो आप लोग पढ़ सकते हैं यहाँ एकदम फ्री। साथ ही साथ यहाँ पर आप लोगों को मिल जाते हैं ढेरों सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन, जिनकी मदद से आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो बहुत सारे क्वेश्चंस की और एग्जाम्स में बहुत बढ़िया बढ़िया नंबर लेके आ सकते हो। साथ ही साथ आप लोगों को मिल जाते हैं ई बुक्स और E-Notes, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हैं। सर आज के इस लेक्चर में आप क्या लेके आए हो? तो आज के इस लेक्चर में मैं लेके आया हूं class 10th mathematics polynomial chapter number 2 के multiple choice question, question number 11 से क्वेश्चन नंबर 20 तक के। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने क्या-क्या देख लिया था? लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने देख लिया था क्वेश्चन नंबर 1 से क्वेश्चन नंबर 10। अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर 11 से क्वेश्चन नंबर 20, और आज एकदम बढ़िया तरीके से mcq को खत्म कर डालेंगे। बोले ठीक है सर, शुरू तो करें पहले एक बार। तो पहला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। सर पहला नहीं है वैसे, 11वां है। अरे आज के इस सेशन का तो पहला हुआ ना, चलिए शुरू हो जाइए। सर क्वेश्चन थोड़ा सा घबरा रहा है, क्वेश्चन घबरा रहा है या आप? अरे सर क्वेश्चन, क्योंकि सर हम तो बढ़िया तरीके से कर लेंगे, क्वेश्चन घबरा रहा है कि हम कर रहे हैं उसको। ठीक है, क्वेश्चन बोल रहा है the number of quadratic polynomials having zeros minus five और माइनस थ्री इज, मतलब क्या उसके नंबर ऑफ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल एक होंगे, दो होंगे, तीन होंगे या मोर देन थ्री होंगे। अब सर एक कंसेप्ट आपने हमें सिखाया, मैंने बोला क्या सर, याद करिए जब आप क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बनाते थे, मैंने बोला हाँ बनाता था, फिर क्या? हाँ तो सर जब आप क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बनाते थे तो आप सर कैसे लिखते थे? मैंने बोला कैसे लिखता था? बोले सर याद करो आप लिखते थे के x square minus alpha plus beta into x plus में अल्फा बीटा। मैंने बोला हाँ, और जहां पर सर अल्फा प्लस बीटा आपका हो जाता था सम ऑफ जीरोस और अल्फा बीटा हो जाता था प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। तो सर उस हिसाब से आपसे यहां पर नंबर ऑफ क्वाड्रेटिक polynomials पूछ रहा है, मतलब सर कितने नंबर्स बनेंगे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के। तो आइए बात कर लेते हैं। अब इनके जीरोस है माइनस फाइव और माइनस थ्री। अब अगर इनके जीरोस माइनस फाइव और माइनस थ्री है, इट मींस मेरे को गिवन क्या क्या दिया हुआ है?
मुझे गिवन दिया जीरोस ऑफ पॉलिनोमियल, मतलब अल्फा मुझे दिया हुआ है माइनस का फाइव और बीटा मेरे को दिया हुआ है माइनस का थ्री, या फिर हाँ माइनस का थ्री। बात को बहुत ज्यादा ध्यान से समझना, जब वो बोलेगा जीरोस मतलब अल्फा और बीटा दिया है, जब वो बोलेगा sum of zeros and product of zero मतलब वहां पे सीधा सीधा सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरो दिया है, लेकिन यहां पर जीरोस बोल रहा है इसलिए ये हो गया अल्फा और माइनस थ्री हो गया आपके पास बीटा। बहुत बढ़िया तरीके से क्लियर हो गया सर। अब सर इस अल्फा और बीटा की वैल्यू हम इसमें डाल दे, मैंने बोला डाल दो। अब ध्यान से समझना, फॉर्मूला है अपने पास एक्स स्क्वायर, अभी मैं के, के नहीं लिख रहा हूं, ठीक है sir. Alpha plus beta minus five minus three, minus five plus minus three, ठीक है, प्लस आपके पास अल्फा बीटा, अल्फा है माइनस फाइव और बीटा है आपके पास माइनस का थ्री। सर उसके बाद क्या होगा, मैंने बोला एक्स स्क्वायर है, बोले है minus, sir minus five minus three हो गया आपके पास कितना, माइनस का एट, एक्स का एक्स, और माइनस फाइव माइनस थ्री हो गया आपके पास प्लस का फिफ्टीन, तो ये हो गया आपके पास प्लस का फिफ्टीन। तो सर हमारे पास यहां पर क्या हो गया, देखो x square plus eight x plus का फिफ्टीन, ये हो गया आप लोगों के पास क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। अल्फा की जगह हमने माइनस फाइव रखा, बीटा की जगह पे हमने माइनस थ्री रखा, अल्फा प्लस बीटा हो गया minus five minus three minus eight minus minus plus eight x और माइनस फाइव माइनस थ्री आपके पास हो गया फिफ्टीन। अब ध्यान से समझना, यहां से ये बात तो क्लियर हो गई सर, लेकिन यहां से उसने पूछा नंबर ऑफ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल कितने होंगे। अब नंबर ऑफ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, अब आप इधर ध्यान से समझना, मैं इसी x square plus eight x plus fifteen में अगर मैं पूरे में मल्टीप्लाई टू से कर दूं तो ये हो गया मेरे पास two x square plus sixteen x plus thirty. अगर मैं इस पूरे पॉलिनोमियल में थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं तो ध्यान से समझना, जब मैंने मल्टीप्लाई किया टू से, अब मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूं थ्री से, तो ये हो जाएगा three x square plus twenty four x plus का फोर्टी फाइव। हाँ सर, सर फोर से करो एक बार, तो मैंने बोला लो फोर से कर देता हूं। Sir four x square plus thirty two x plus sixty. बोले सर फाइव से करो एक बार, मैंने बोला लो फाइव से कर देता हूं, तो यहां से हो जाएगा five x square plus forty x plus five से कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, सेवेंटी फाइव। सर इसका क्या मतलब हुआ? सर जब हमने टू से मल्टीप्लाई किया तो एक नया पॉलिनोमियल मिला, सर थ्री से मल्टीप्लाई किया तो एक नया पॉलिनोमियल मिला, सर फोर से मल्टीप्लाई किया तो एक नया पॉलिनोमियल मिला, फाइव से मल्टीप्लाई किया तो एक नया, six seven eight nine ten, sir ऐसे कितने नंबर्स हैं, नए नए पॉलिनोमियल मिलते जाएंगे। मैंने बोला तुम लोग ये नए क्यों यूज कर रहे हो, ये जो नए वर्ड है इसको यूज मत करो। अरे नया पॉलिनोमियल नहीं है ये, ये पॉलिनोमियल तो वही है, ये पॉलिनोमियल यही है। अच्छा बोले कैसे? अरे किसी भी एक को पकड़ लो। बोले सर हम इसको पकड़ रहे हैं four x square plus thirty two x plus sixty को। मैंने बोला ठीक है, ये लो आपका four x square plus thirty two x plus का सिक्सटी। अब कॉमन क्या आ रहा है? बोले सर कॉमन तो फोर आ रहा है। मैंने बोला निकालो फोर को कॉमन, ये निकाला फोर को कॉमन। अब अंदर देखो बचा x square plus four eight जा थर्टी टू प्लस आपके पास बचेगा फिफ्टीन। अब ये जो पॉलिनोमियल आपके पास बना है, ये जो पॉलिनोमियल आपके पास बना है, अब इसको देखो एक बार और इसको देखो एक बार, हैला बिल्कुल सेम टू सेम, अरे बिल्कुल सेम टू सेम। तो इसलिए अब समझे कि हम लोग आगे के क्यों लगाते हैं। वहां पर मैंने लिखा भी था जब मैं आपको समझा रहा था फॉर्मूला कि के कोई भी एक नंबर होगा, के कोई भी एक नंबर होगा। बोले हाँ सर, के कोई भी एक क्या होगा भैया हमारा एनी नंबर। हाँ सर याद आया सर, आपने लिखा तो था सर कि के कोई भी एक नंबर होगा, तो उस हिसाब से एक पॉलिनोमियल की मदद से जो के कोई भी एक नंबर है आप लोग डिफरेंट पॉलिनोमियल बना सकते हो, लेकिन वो है तो पॉलिनोमियल एक जो शुरुआत से चल रहा है, बस उसमें मल्टीप्लाई करते जा रहे हैं और अपने को लग रहा है एक नया पॉलिनोमियल मिलता जा रहा है, पर पॉलिनोमियल तो वही है, ठीक है। तो अब ध्यान से समझना, अब क्वेश्चन यहां पर था the number of quadratic polynomials, number of quadratic polynomials कितने होंगे जिनके जीरोस माइनस फाइव और माइनस थ्री है, जिनके जीरोस माइनस फाइव और माइनस थ्री है तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल ये बन गया। अब इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के नंबर ऑफ क्वाड्रेटिक polynomials कितने होंगे? Sir number of quadratic polynomial तो बहुत सारे होंगे सर। सर यहां आपने कितने बना दिए, one two three four five six seven seven eight nine ten, sir बहुत हो जाएंगे, बहुत हो जाएंगे। मतलब क्या एक होगा? नहीं सर, एक तो नहीं होगा। तो क्या दो होंगे? नहीं सर, दो भी नहीं होंगे। तीन होंगे? नहीं सर, तीन भी नहीं होंगे।
नहीं होंगे ना? नहीं होंगे sir, more than three sir पक्का, मोर देन थ्री सर, तीन से ज्यादा। अब तीन से कितने ज्यादा चलते जाएंगे, है ना, तीन से ज्यादा होंगे, लेकिन इतना पक्का है। चल जल्दी से एक बार नोट कर लो, जल्दी से नोट कर लो। कर लिया? स्क्रीनशॉट लो, ले लिया? ले लिया सर स्क्रीनशॉट। चलिए अब sir question number two, question number two क्या बोल रहा है सर अपन से? सर क्वेश्चन नंबर टू बोल रहा है कि अगर अल्फा और beta are the zeros of the polynomial, और पॉलिनोमियल अपने को दिया हुआ है एक्स स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, then the value of alpha plus beta is, तो वो अपन से काय की वैल्यू पूछ रहा है, value of alpha plus beta. अब मुझे एक बात समझाओ सर, ये अल्फा प्लस बीटा है क्या? मैंने बोला अल्फा प्लस बीटा तो सम ऑफ जीरोस होता है ना, भूल गए क्या? बोले नहीं नहीं सर याद है। तो सर एक काम कर सकते, मैंने बोला क्या? बोले सर देखो पॉलिनोमियल दिया हुआ है, मैंने बोला हाँ दिया हुआ है। Sir x square minus one है, मैंने बोला हाँ एक्स स्क्वायर माइनस वन है। सर अपन एक काम करते हैं सर, यहां पर मैं एक बात बताऊं, मैंने बोला बताओ। बोलो सर ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल नहीं है। मैंने बोला क्यों, पावर तो टू है। बोले नहीं सर मैं बताता हूं सर, ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल नहीं है बल्कि ये प्योर क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। मैंने बोला बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, इसी बात पे लाइक शेयर और सब्सक्राइब अभी तुरंत करो। बोले सर अभी तुरंत करके आता हूं, जब तक सर आप आगे बताओ। ठीक है सर, ये प्योर क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। साथ ही साथ जब हम इसको a x square plus b x plus c से कंपेयर करेंगे, मैंने बोला हाँ ठीक है चलो करते हैं, लेकिन सर बी तो इसमें दिख नहीं रहा। मैंने बोला दिख नहीं रहा इसका मतलब ये तो नहीं कि हम ला नहीं सकते, लेके आते हैं। X square plus zero x, sir zero x क्यों? अरे भैया जीरो इंटू एक्स जीरो, ठीक है सर, बाकी सर माइनस वन लगा दो। मैंने बोला ठीक है ये लगा दिया माइनस वन। अब ध्यान से समझना, अल्फा प्लस बीटा उसको चाहिए डायरेक्टली, हाँ सर। सर जब हम इसको a x square plus b x plus c से कंपेयर करेंगे तो हमारे पास ए कितना आ जाएगा, ए आ जाएगा वन, बी कितना आ जाएगा, बी आ जाएगा जीरो, सी कितना आ जाएगा, सी आ जाएगा माइनस का वन। देखो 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 देखो, a one b zero c minus का वन, ठीक है sir. Sir alpha plus beta पूछ रहा है, मतलब सर सम ऑफ जीरोस पूछ रहा है, यहां पर लिखा मैंने सम ऑफ जीरोस।
अब जो इसने पूछा है ना, हम वो कभी नहीं देते, हम उससे ज्यादा देते हैं, लेकिन इतना सम ऑफ जीरोस तो किशोर सर निकाल देंगे, लेकिन आपको भी मालूम है कि प्रोडक्ट ऑफ जीरो आपको निकालना पड़ेगा। निकालोगे ना आप, पक्का ना, वादा कर रहे हो? ठीक है सर। सम ऑफ जीरोस जब निकालने चले तो वो होता है सर अल्फा प्लस बीटा, और अल्फा प्लस बीटा तो सर माइनस का बी बाय ए होता है। क्या होता है? माइनस का बी बाय ए होता है सर। ठीक है sir. Sir alpha plus beta बराबर माइनस का बी बाय ए, मतलब सर माइनस का बी ये है और ए ये है। मैंने बोला हाँ यही है। तो sir alpha plus beta minus का जीरो अपॉन वन, मतलब सर ऐसे तो ये जीरो आ रहा है, मैंने बोला ये जीरो ही आएगा। ठीक है सर, ये बात क्लियर हो गई बढ़िया तरीके से, ये बात बहुत ही बढ़िया तरीके से क्लियर हो गई। लेकिन सर इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है क्या? मैंने बोला और कोई तरीका क्यों चाहिए? बोले सर क्या है ना, हम इसको वेरीफाई थोड़ा सा और कर लेते हैं, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि इसका अल्फा प्लस बीटा बराबर जीरो आएगा। मैंने बोला इसका अल्फा प्लस बीटा बराबर जीरो ही आएगा। बोले सर एक और मेथड बता दो। मैंने बोला एक और मेथड देख लो सर। जब आपने एक और मेथड समझाया तो मैं बहुत बड़ा खुश हो गया सर। मैंने बोला ठीक है, एक्स स्क्वायर माइनस वन आपके पास एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। मैंने बोला है सर। यहां पर अपन अब क्या करें? मैंने बोला ये ए स्क्वायर माइनस का ये क्या हो जाएगा आपके पास, ये हो जाएगा आपके पास बी का स्क्वायर, तो बी का स्क्वायर बनाना पड़ेगा। ये हो जाएगा आपके पास एक्स का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, का का स्क्वायर, वन का स्क्वायर, वन का स्क्वायर तो वन ही होता है सर। अब बाय यूजिंग आइडेंटिटी, कौन सी वाली, A square minus B square, A plus B A minus B. ठीक है सर। सर इस आइडेंटिटी को यूज करना है इसमें, तो सर ये तो हो जाएगा ऐसे x प्लस वन और sir x minus one. Sir जब हम इसको जीरो के साथ इक्वेट करेंगे तो सर जीरो के साथ इक्वेट करने पर देखो क्या आएंगे हमारे जीरोस। सर एक तो आ जाएगा x प्लस वन बराबर जीरो और दूसरा आ जाएगा सर x माइनस वन बराबर जीरो। तो x प्लस वन जब उधर गया तो हो जाएगा x बराबर माइनस का वन और एक हो जाएगा सर x बराबर वन।
ठीक है, अब सर एक बात बताइए। मैंने बोला पूछिए। बोले सर इसमें भी एक बार सम ऑफ जीरोस निकाल के देख लेते हैं। मैंने बोला ठीक है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, निकाल लेते हैं। बोले हाँ सर वेरीफाई हो जाएगा सर, बस थोड़ा सा शक हो रहा है। मैंने बोला शक करने की जरूरत नहीं है, अभी वेरीफाई करके देता हूं। आप लोग मुझे बताओ ये इसके क्या है? मैंने बोला वैल्यूज है सर। मैंने बोला वैल्यूज नहीं है, ये इनके जीरोस हैं। एक को आप बोलते हो अल्फा और एक को आप बोलते हो बेटा। बेटा नहीं सर, बीटा। ओके, अब सर यहां से निकलेगा सम ऑफ जीरोस। क्यों सम ऑफ जीरोस निकलेगा? क्योंकि सर उसने पूछा ही sum of zeros alpha plus beta. तो सर अल्फा है मेरे पास कितना, माइनस का वन, प्लस बीटा है मेरे पास कितना, वन, तो उस हिसाब से कितना आ गया, जीरो आ गया। अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी आ गई सर, जीरो आ गई। अब यहां से एक काम आप लोगों को करना है। बोले क्या? मैंने बोला ध्यान से समझना। यहां से आप लोगों को क्या फाइंड करना है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। प्रोडक्ट ऑफ जीरो फाइंड करना। क्या फाइंड करना है? प्रोडक्ट ऑफ जीरो फाइंड करना है। और इसका आंसर आप लोग मुझे कहां पर दोगे? सीएस में दोगे। सीएस मतलब सर कमेंट सेक्शन। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो इसका। ये क्वेश्चन भी आ गया समझ में? बोले सर बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया, एकदम बढ़िया भयंकर तरीके से। सर अगर ये वाले मेथड से हमारा आंसर गलत आएगा तो ये वाला मेथड भी है सर, बैकअप है सर, बैकअप बैकअप ही बैकअप है। एक ये मेथड है, एक ये मेथड है, ठीक है। चल अब सर हम लोग आगे की बात कर ले, हमने स्क्रीनशॉट भी ले लिया। अब सर क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सर थोड़ा डरावना सा दिख रहा है, पता नहीं क्या क्या लिखा हुआ है। आप लोग पहले पढ़ लो, मैं आराम से खड़ा रहता हूं। हो गया, पढ़ लिया, वीडियो को पॉज कर लो, आराम से पढ़ लो, उसके बाद फिर अपन शुरू करेंगे। बोले ठीक है सर। सर हमने तो पढ़ लिया, अब आप एक बार पढ़ा दोगे? मैंने बोला पढ़ा देता हूं। The zeros of a polynomial px, the zeros of a polynomial px, the zeros of a polynomial px, मतलब मेरे पास एक पॉलिनोमियल px है जिसमें वेरिएबल x है और उनके जीरोस की बात चल रही है, are precisely the x coordinates of the points where the graph of the y बराबर px intersects the, जहां पर मेरे पास प्रिसाइजली क्या है, x coordinates के पॉइंट्स है, x coordinates के पॉइंट्स है, जहां पर ग्राफ क्या बोल रहा है, y बराबर px। अब y बराबर px बोले तो px मेरे पास एक ऐसा पॉलिनोमियल है जिसमें वेरिएबल मेरे पास क्या होगा, x होगा। Px मेरे पास क्या है, px मेरे पास एक पॉलिनोमियल है polynomial of variable x, जिसमें वेरिएबल कौन है मेरा, x है। वैसे तो x स्क्वायर है, हाईएस्ट डिग्री की बात करें, लेकिन वहां पर वेरिएबल जो यूज हुआ है ना वो x हुआ है, ठीक है, y नहीं हुआ, ठीक है। तो वो इंटरसेक्ट किसको करेगा, मतलब जो उसके जीरोस होंगे ना पॉलिनोमियल के, वो इंटरसेक्ट कौन सी एक्सिस को करेंगे, एक्स एक्सिस को करेंगे, वाई एक्सिस को करेंगे, ओरिजिन को करेंगे, या किसी को नहीं करेंगे। अब आप बात समझो सर, एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल ले लें क्या? मैंने बोला इतना टाइम तो नहीं है कि ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल ले लें, हाँ लेकिन एक रास्ता बताता हूं। अभी जाओ और इस क्वेश्चन को छोड़ो, जाओ geometrical meaning of the zeros of the polynomial में, और वहां पर थोड़ा सा वीडियो को आगे बढ़ाकर देखो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल किशोर सर ने पढ़ाया है, वहां पर देखना कि वो जो एक्स एक्सिस वाला होता है वो कितनी बार इंटरसेक्ट करता है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में। तो वो जाओ और फिर रिटर्न बैक आओ, किशोर सर आपके सामने यही खड़े होंगे, ठीक है सर। सर अब बात को समझ लेते थोड़ा ध्यान से। सर मान लो कोई भी एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल अगर हम लोग बनाएंगे तो सर यहां पर तीन कंडीशन जो कि आपने पढ़ा ही है। सर पैराबोला जाता है तो वो सर एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करता है, किसको करता है, एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करता है। अगर आपके पास क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल कैसा है, a x square plus b x plus c के फॉर्म में है, तो जिसमें सर ये आपकी वाई एक्सिस हो जाती है, ये आपकी एक्स एक्सिस हो जाती है, ये आपकी एक्स डैश हो जाता है और ये आपका वाई डैश हो जाता है। तो ये सर आपका पॉलिनोमियल बन जाता है। मैंने बोला ठीक है, मतलब वो इंटरसेक्ट कौन सी एक्सिस को करता है, एक्स एक्सिस को करता है। सर एक केस तो आपने ये वाला बताया था, फर्स्ट केस। सर एक केस और बताया था, अब सर सेकंड केस की यहां पर बात कर लो। मैंने बोला कितने केसेस बताए थे? बोले सर आपने ओवरऑल तीन केसेस बताए थे। मैंने बोला अरे वाह यार आपको तो याद है। सेकंड केस, सेकंड केस क्या बताया था कि ये अगर आपके पास कोऑर्डिनेट एक्सिस है तो यहां से अगर आपके पास एक पैराबोला जा रहा है तो वो उसका इंटरसेक्शन पॉइंट होगा। अब इंटरसेक्टिंग पॉइंट एक है तो यहां पर मैंने आपको बताया था कि यहां पर कैसे जीरोस मिलेंगे आपको, इक्वल जीरोस मिलेंगे। कैसे जीरोस मिलेंगे? इक्वल जीरोस मिलेंगे यहां पर आपको।
यहां पर कैसे जीरोस मिलेंगे? डिस्टिंक्ट जीरोस मिलेंगे। एक कंडीशन और थी, एक कंडीशन और थी, याद करो जरा, एक कंडीशन और थी, थर्ड केस और था। उसमें क्या था कि अगर आपके पास एक पॉलिनोमियल है, है ना, जिसमें कि ये आपकी एक्स एक्सिस है, ये आपकी वाई एक्सिस है, तो यहां पर क्या होता था कि ये छूता तो बिल्कुल भी नहीं था एक्स एक्सिस को, ये छूता ही नहीं था एक्स एक्सिस को। अब अगर ये एक्स एक्सिस को छूता ही नहीं था, फिर भी ये लेकिन क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल ही था, फिर भी इसको हम लोग क्या बोलते थे? क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल ही बोलते थे, क्योंकि हम लोग इसको डिफाइन करते थे on the basis of its discriminant. First case में जो डिस्क्रिमिनेंट होता था वो होता था हमारे पास d बराबर b square minus four A C, लेकिन ये जो d square minus four A C discriminant होता है, इसके अंडर में भी क्या होती है आपके पास कंडीशंस होती हैं। कंडीशंस कैसी सर? कि ये जो b square minus four A C है, ये आपका क्या होगा इस केस में जब आपको डिस्टिंक्ट जीरोस मिलेंगे तो वो उस केस में ग्रेटर देन जीरो होता था। सेकंड केस, सेकंड केस में जो आपका डिस्क्रिमिनेंट होता था वो होता था आपके पास b square minus four A C बराबर जीरो, क्योंकि बराबर जीरो में आपको कैसे जीरोस मिल जाते थे? इक्वल जीरोस मिल जाते थे। और थर्ड केस होता था जिसमें आपको क्या मिलता था, डिस्क्रिमिनेंट कैसा मिलता था यहां पर आपको, यहां पर आप लोगों को b square minus four A C इसे लेस देन जीरो मिलता था। समझ गए बात को? तो यहां पर अपने को कैसे जीरोस मिलते थे? नो रियल जीरोस मिलते थे। कहां लिख दूं? यहां पर लिख देता हूं सर, नो रियल जीरोस मिलते थे, वहां पर आपको जीरोस मिलते ही नहीं थे। अल्टीमेटली हो क्या रहा है, अल्टीमेटली जब भी हम वेरिएबल x का पॉलिनोमियल बना रहे हैं तो उसका नाता x axis से हो रहा है, ना कि y axis से हो रहा है। हम लोग अगर पॉलिनोमियल बना रहे हैं ऑफ द वेरिएबल x, तो उसका नाता हमेशा काय से हो रहा है? एक्स एक्सिस से हो रहा है। हमेशा हम उसको काय से देख रहे हैं? एक्स एक्सिस की नजरों से देख रहे हैं। सर यहां से तो y को भी काटा है, लेकिन अपन उसको इग्नोर करेंगे क्योंकि नाता तो हमारा सिर्फ एक ही से है, वो है किशोर सर और Magnet Brains. अरे अरे कहां ये इक्वल रूट से है, अभी उधर मत जाओ, इधर आओ। सर एक्स एक्सिस से, सर एक्स एक्सिस से नहीं है, नहीं है मतलब है, है मतलब नहीं है। अरे सर बोलना क्या चाह रहे हो, बहुत कंफ्यूजन हो रहा है। सर मैं बोलना ये चाह रहा हूं कि यहां पर भले ये एक्स एक्सिस से बात नहीं कर रही, लेकिन ये है तो एक्स एक्सिस की ही, ये है तो एक्स एक्सिस की ही, ये नाता तो एक्स एक्सिस से ही रखेगी। वो अलग बात है कि यहां पर रियल जीरोस नहीं है, लेकिन अगर होते तो जाता एक्स एक्सिस को छूकर ही। ठीक है सर। अब सर ये सारी खिचड़ी हमें समझ में आ गई। अब सर हम एक बार ट्राई करें क्या? ट्राई करो, वीडियो को पॉज कर दो, ट्राई करो एक बार। ठीक है सर, अब बात समझते हैं। Sir the zeros of a polynomial px are precisely the x coordinates of the points. हमारे पास जो भी पॉलिनोमियल है वो एक्स कोऑर्डिनेट्स में, जहां पर ग्राफ y बराबर px, px का मतलब क्या लिख दिया था किशोर सर ने, polynomial of variable x intersects the. Sir वो किसको इंटरसेक्ट करेगा? एक्स एक्सिस को, वाई एक्सिस को, ओरिजिन को, none of the above. Sir Y axis को भी करेगा। अरे वो नहीं, नाता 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 किससे है? बोले सर एक्स एक्सिस से है, क्योंकि पॉलिनोमियल जो होगा ना वो उसको ही इंटरसेक्ट करेगा जिसका वो पॉलिनोमियल होगा। अगर यहाँ पे पॉलिनोमियल ऑफ वेरिएबल y होता तो वो y axis को इंटरसेक्ट करता। बोले बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ गया सर, सल्यूट है। मैंने बोला किसको, आपको या मेरे को? बोले सर दोनों को, क्योंकि दोनों मेहनत कर रहे हैं और साथ ही साथ सर तीसरा एक प्लेटफॉर्म है Magnet Brains, वो तो सर जी जान लगा दे रहा है। बोले ठीक है सर, जल्दी से एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी से एक बार स्क्रीनशॉट ले लो। हो गया? हो गया सर। आगे की बात करें, चलो सर आगे की बात करते हैं। ये वाला क्वेश्चन एक बार ट्राई करो, फोर्टीन्थ, जल्दी से ट्राई करो और मुझे बताओ फिर क्या हो रहा है। बोले सर ट्राई कर लिया, एक बार आप बता दो। मैंने बोला देखो भैया, the given linear polynomial, linear polynomial कोई दिया हुआ है, y बराबर fx। अच्छा अब आप लोग बताओ सर, हम बताते हैं सर fx एक पॉलिनोमियल है जहां पर sir polynomial of variable x है। मैंने बोला वेरी गुड, शाबाश। पुराने क्वेश्चन से मालूम चला? मैंने बोला नहीं, और पुराने वीडियोस से मालूम चल गया polynomials के जो किशोर सर ने पढ़ाए थे। देख के आए हो मतलब पूरा पूरा? हाँ सर क्यों नहीं, एक एक वीडियो देख रहे हैं, बस सर लाइक शेयर और सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। कर दो यार, कौन से पैसे लग रहे हैं इसके लाइक शेयर और सब्सक्राइब के? उल्टा आपको किशोर सर बढ़िया तरीके से करवा ही रहे। बोले हाँ सर। सर यहां पर जो पॉलिनोमियल है ऑफ वेरिएबल एक्स, ठीक है, यहां पर जो पॉलिनोमियल ऑफ वेरिएबल एक्स है, अब जो गिवन लीनियर पॉलिनोमियल है उसके दो जीरोस है, एक जीरो है और वो जीरो तीन है, एक जीरो है और वो जीरो चार है, या फिर जीरो ही नहीं है।
सर एक बात समझ में आ रही है, मैंने बोला क्या सर? एक पॉलिनोमियल है जिसका वेरिएबल x है, मतलब सर उसका नाता x एक्सिस से है, और अगर उसका नाता x एक्सिस से है मतलब वो x एक्सिस को इंटरसेक्ट करेगी, x एक्सिस को इंटरसेक्ट करेगी। अब सर ये होती है क्या x एक्सिस या फिर ये होती है? मैंने बोला अरे भैया ये होती है ना x एक्सिस, ये होती है ना y एक्सिस। अच्छा सर, मतलब सर सीधी बात y एक्सिस को इग्नोर मारना है, x एक्सिस को देखना है। मैंने बोला हाँ। अब सर जैसे ही मैंने x एक्सिस को अपनी नजरों से देखा, वहां पर सर मेरे को एक इंटरसेक्टिंग पॉइंट मिला, और सर इसको मैंने नाम दे दिया मेरा जीरो। क्या नाम दे दिया? मेरा जीरो। अब ये जो जीरो है ना सर, ये एक कौन सा जीरो है सर? उस पॉलिनोमियल का जीरो है, और यहां पर जो जीरो आ रहा है सर वो थ्री आ रहा है, क्योंकि थ्री कॉमा जीरो का मतलब है कि सर वहां पर एक्स एक्सिस की बात हो रही है सिर्फ, वाई तो वहां पर क्या है सर? जीरो है, वाई तो जीरो है, एक्स थ्री है, तो ये एक्स जो थ्री है मतलब आपके पास एक जीरो आपके पास है। अब आप लोग देखो कि इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होना चाहिए, थोड़ा जल्दी बताओ। सर देखा और सर थोड़ा बहुत समझ में आया, sir polynomial of variable x के दो जीरोस होते हैं, बात तो सही बोल रहा है, लेकिन इस कंडीशन के हिसाब से तो बिल्कुल नहीं। सर लीनियर पॉलिनोमियल है, क्वाड्रेटिक नहीं है, लीनियर पॉलिनोमियल है, क्वाड्रेटिक नहीं है, तो दो जीरोस कहां से ही होंगे सर? लीनियर पॉलिनोमियल है ना। हाँ सर, सर एक जीरो होगा और वो जीरो थ्री होगा, सर एक जीरो होगा और वो जीरो थ्री होगा, बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है सर, बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। एक जीरो होगा और वो जीरो फोर होगा। वो तब होता जब यहां पर x बराबर, इसकी कंडीशन चेंज होके क्या हो जाता, x बराबर f ऑफ y हो जाता। जब x बराबर f ऑफ y हो जाता, इसका मतलब वो जो पॉलिनोमियल है उसमें वेरिएबल आपका कौन है, y है। और तब के केस में हम लोग बोलते कि जो वो जीरो है वो जीरो आपका चार है, ठीक है, समझ गए। लेकिन अभी कंडीशन ये नहीं दी है, अभी जो कंडीशन दी है उसके बेसिस पे आंसर हमारा क्या है, ये है बी, एक जीरो और वो जीरो आपका थ्री है, तो उस हिसाब से ये भी नहीं हुआ। ये तो बोल रहे हैं नो जीरो, मतलब एक भी जीरो नहीं है, ये अलग ही चल रहे हैं भैया, ये अलग ही चल रहा है। एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। हो गया, हो गया सर। चलो अब sir next question, next question क्या बोल रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है अपन से कि which of the following could be the graph of the polynomial. Polynomial देखो कैसा दिया हुआ है, x माइनस वन का whole square into x plus two, x minus one का whole square into x plus two. अब सर ये होगा, ये होगा, ये होगा, ये होगा। सर पहले ग्राफ को एक बार देख लें क्या? मैंने बोला देखो। बोले सर ये एक पैराबोला बना रहा है, बना रहा है। जब सर ये एक पैराबोला बना रहा है मतलब ये दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहा है तो क्वाड्रेटिक हुआ। सर यहां पर अगर देखा जाए तो सर एक पॉइंट और दो पॉइंट, सर ये भी क्वाड्रेटिक लग रहा है, ये भी क्वाड्रेटिक लग रहा है, ये भी क्वाड्रेटिक लग रहा है। मैंने बोला आप लोग गलत हो, सिर्फ वही क्वाड्रेटिक है। और भी आप लोग थोड़ा सा जजमेंट ये लगाना और बात को ध्यान से समझना। अब सर ऐसे क्वेश्चंस के अगर हमें आंसर फाइंड करने हो तुरंत, तो तुरंत हम लोग कैसे फाइंड करें? मैंने बोला देखो ये आपको पॉलिनोमियल दिया हुआ है, बोले दिया हुआ है, आप लोग इसको लेट लो y, है ना, क्योंकि यहां पर दो ही एक्सिस से आता है, एक तो x एक्सिस और दूसरी y एक्सिस। तो y बराबर हो गया हमारे पास x माइनस वन का whole square multiply by x plus two. अब यहां पर जब आप लोग डब्बा बनाते हो, याद है आपको जब हम लोगों ने क्या बनाया था, ज्योमेट्रिकल मीनिंग समझा था, तो हम लोगों ने लीनियर के लिए एक बार x बराबर जीरो लिया तो y की वैल्यू आई, एक बार y बराबर जीरो लिया तो x की वैल्यू आई। यहां पर आपको पुट करना है x बराबर जीरो। जब आप x बराबर जीरो पुट कर दोगे तो आपको आ जाएगा y बराबर जीरो माइनस वन का whole square zero plus two minus one का होल स्क्वायर आपके पास वन मल्टीप्लाई बाय टू, तो y बराबर सीधा सिंपल कितना आ गया, टू आ गया। अब आपको देखना है y बराबर टू कहां रहा है, सिर्फ y एक्सिस पे फोकस देना। सर ये आ रहा है y बराबर टू, ये आ रहा है सर y बराबर टू। मैंने बोला y बराबर टू नहीं है, y बराबर माइनस टू है। बोले हाँ सर, गलत ऑप्शन सर। सर ये वाला देखो, b वाला, सर y बराबर टू है। बोले सर ये आ रहा है टू। मैंने बोला x का टू नहीं y का टू देखना है। हाँ सर y पर तो टू नहीं आ रहा सर। सर ये वाला देखो सर, ये सर अरे x का टू नहीं y का टू। बोले ठीक है सर, ये जा रहा है, ये जा रहा है, ये जा रहा है, ये जा रहा है, ये जा रहा है। अच्छा सर, सर y का टू है, y का टू है सर। सर यही करेक्ट ऑप्शन है, यही करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, अब इधर देखो, यहां पर y पर नहीं आ रहा, माइनस y पर आ रहा है, तो उस हिसाब से ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ऑप्शन सी इज करेक्ट. समझ गए क्या? समझ गए सर। ठीक है सर, एक स्वीट एंड शॉर्ट तरीका तो ये हो गया, दूसरा कोई तरीका है? मैंने बोला है अब ध्यान से समझना, दूसरा तरीका थोड़ा महंगा पड़ेगा। बोले महंगा सर, महंगा, इतना महंगा मैं एफर्ट नहीं कर पाऊंगा। बोले अरे वो महंगा नहीं, अब आप बात को समझो, आप लोग पहले इसको सॉल्व करोगे, ठीक है सर सॉल्व करेंगे, यहां कर लें क्या? मैंने बोला वो आप कहीं पर भी करो, लेकिन आपको सॉल्व तो करना पड़ेगा। X माइनस वन का whole square multiply by x plus two. अब एक बात को बहुत ज्यादा ध्यान से समझना, आप लोगों ने जब इन सारे ग्राफ को देखा तो आपको ये तो पॉलिनोमियल नजर आया, ये भी पॉलिनोमियल नजर आया, ये भी पॉलिनोमियल नजर आया, ये भी पॉलिनोमियल नजर आया, लेकिन जब आपने और पॉलिनोमियल के अंदर घुसे तो आप लोगों को ये अलग ही दिख गया कि ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। हाँ, लेकिन ये जब आपने देखा तो आपने बोला क्वाड्रेटिक है, क्यों? क्योंकि सर ये एक्स एक्सिस को दो बार काट रहा है ना, एक्स एक्सिस को दो बार काटेगा जो भी, मतलब उसके दो जीरो और दो जीरो मतलब क्वाड्रेटिक के। भैया ये और भी तो चल सकता है आगे, ये और भी तो चल सकता है, लेकिन ये देखो ऊपर से शुरू हुआ है और ऊपर ही जा रहा है, लेकिन ये नीचे से शुरू हुआ है और जाएगा, हो सकता है और जाएगा, तो तीन जीरो हो सकता है इसके पॉसिबल हो। अब आपका देखो ये पॉलिनोमियल के लिए ये आंसर करेक्ट हुआ ना। अब इस पॉलिनोमियल को सॉल्व करके देखो क्वाड्रेटिक होता है या क्यूबिक होता है या बाय क्वाड्रेटिक होता है या लीनियर होता है, आपको खुद समझ में आएगा कि ये जो ये जो आपका पॉलिनोमियल का ग्राफ है ना, ये क्वाड्रेटिक नहीं है, ये क्वाड्रेटिक नहीं है, ये इसके लिए समझ में आएगी ये बात, है ना। आपको लग रहा है कि भैया ये एक्स एक्सिस पर दो बार इंटरसेक्ट हो रहा है, एक पॉइंट ये और एक पॉइंट ये, लेकिन आपका मैं बता रहा हूं अभी कि आप लोगों को पक्का लगेगा कि यार वो तो क्वाड्रेटिक था ही नहीं, पर हम तो उसको क्वाड्रेटिक समझ रहे थे। देखो जब आप इसको खोलोगे तो a माइनस बी का होल स्क्वायर हो जाता है a square plus b square minus two a b, ठीक है sir, multiply by x plus two. अब ये x का मल्टीप्लाई इस पूरे के साथ जब आप कर दोगे तो आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा x cube plus x minus का टू एक्स स्क्वायर, और जब इस टू का मल्टीप्लाई इस पूरे के साथ कर दोगे तो क्या होगा sir, two x square plus two minus का फोर एक्स। सर देखो ध्यान से, माइनस का टू एक्स स्क्वायर प्लस का two x square cancel out हो गया। अब देखो x cube minus four x plus x, आपके पास माइनस का थ्री एक्स प्लस का टू। सर यहां पर तो ये क्यूबिक पॉलिनोमियल बन गया। अरे वही तो मैं बताना चाह रहा था, वही तो मैं बताना चाह रहा था कि ये आपके पास कैसा है, ये आपके पास एक क्यूबिक पॉलिनोमियल है। क्यूबिक पॉलिनोमियल हमें कैसे पता लगाया, जब हमने इसको खोला तो ये हुआ, जब हमने x का तीनों के साथ मल्टीप्लाई किया तो x क्यूब x और आपके पास 2x स्क्वायर, जब 2 से किया तो 2x स्क्वायर 2 माइनस का 4x, 2x स्क्वायर से 2x स्क्वायर कट गया, अब x क्यूब प्लस का x माइनस का 4x माइनस का 3x और प्लस का 2, एक क्यूबिक पॉलिनोमियल आ गया। क्यों? क्योंकि इसका जो जनरल फॉर्म होता है वो होता है a x cube plus b x square plus c x plus आपके पास डी। एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया सर। तो उस हिसाब से ये पता चला कि ये जो हमारा पॉलिनोमियल है ये कैसा पॉलिनोमियल है, ये क्यूबिक पॉलिनोमियल है। अब आप लोग ऐसा नहीं है कि क्यूबिक पॉलिनोमियल का ग्राफ नहीं बना सकते, क्यूबिक पॉलिनोमियल का भी ग्राफ बन जाएगा, है ना, बन जाएगा ना, बन जाएगा सर। तो बना के देख लेना आप लोग एक बार, ठीक है सर। चलो ये हो गया, ये क्वेश्चन हो गया, ये एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। मैं यहां से ये दो पॉइंट हटा रहा हूं और यहां पे ऐसे टिक कर रहा हूं कि ये जो टू है वो ये है। हो गया सर स्क्रीनशॉट, हो गया स्क्रीनशॉट, हो गया सर। चलो अब सर आगे बढ़ते हैं और आगे हमारे पास क्वेश्चन है सर, एक बार हम ट्राई करें क्या? मैंने बोला ट्राई करो, बहुत बढ़िया बात है ये तो। बोले ठीक है सर हम ट्राई करते हैं। ट्राई कर लिया, वीडियो पॉज कर लिया, कर लिया सर। अब पढ़ते हैं, एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है जिसका सम ऑफ जीरो जीरो है और उसका एक जीरो फोर है। है, ये कैसा क्वेश्चन है सर, कुछ समझ में ही नहीं आया। देखो अगर मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से समझाऊं, आपके पास एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, मान लो कि वो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल आपके पास a x square plus b x plus c के फॉर्म में होगा, होगा सर। अब सर इसके दो जीरोस पॉसिबल हैं, एक तो हो जाएगा अल्फा, दूसरा हो जाएगा बीटा, ठीक है सर। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है जिसके सम ऑफ जीरो जीरो है, सम ऑफ जीरोस बोले तो इनका सम, इनका सम, इनका सम, सम ऑफ जीरोस बोले तो अल्फा प्लस बीटा, वो दिया है आपको zero and one zero is four, मतलब एक जीरो इसका चार है, एक जीरो इसका फोर है। अब एक जीरो या तो वो अल्फा हो सकता है या तो वो बीटा हो सकता है। तो सर एक काम करो ना, अल्फा लेट कर लो उसको। मतलब सर गिवन आपको क्या क्या दिया हुआ है इस पॉलिनोमियल के हिसाब से, गिवन आपको सर एक तो सम ऑफ जीरोस दिया है, दूसरा सर उसका एक जीरो दिया है, मतलब सर मैं तो अल्फा लेट कर रहा हूं, उसका कितना है फोर है।
अल्फा कितना है सर वहां पर? फोर है। तो सर क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल क्या होगा? तो जो ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है ये क्या होगा? अब बात को थोड़ा ध्यान से समझना। अगर अल्फा प्लस बीटा बराबर जीरो है और अगर मैं अल्फा की वैल्यू यहां पर रख दूं तो बोले सर बढ़िया हो जाएगा, हो जाएगा सर यहां पर फोर प्लस बीटा बराबर जीरो, मतलब सर फोर जब राइट साइड में जाएगा तो बीटा आ जाएगा सर आपके पास माइनस का फोर, बीटा कितना आ जाएगा? माइनस का फोर आ जाएगा। अब सर जैसे ही बीटा आया आपके पास माइनस का फोर, वैसे ही सर आप क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बनाना शुरू कर दो। मैंने बोला लेकिन कैसे बनाऊं, उसके लिए अल्फा भी तो लगता है। बोले सर अल्फा तो है ना एक जीरो, एक जीरो तो था ना सर फोर, एक जीरो जो फोर था उसी को तो आपने अल्फा बोला ना। मैंने बोला हाँ यार, और उसी अल्फा को आपने जब सम ऑफ जीरोस में डाला तो फोर प्लस बीटा बराबर जीरो, तो फोर राइट साइड में गया तो बीटा माइनस फोर आ गया ना। मतलब अब आपके पास अल्फा भी है और बीटा भी है, अब आपको क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बनाना है। तो मैंने बोला जब मेरे को क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बनाना रहेगा तो मेरे को तो याद है फॉर्मेशन ऑफ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में एक फॉर्मूला पड़ा है, x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta. हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर। तो सर आप उसको ऐसे भी लिख सकते हो, देखो x square minus sum of zeros multiply by x plus product of zeros plus product of zeros. Sir x square minus sir sum of zeros का तो मतलब अल्फा प्लस बीटा हुआ ना, into x plus product of zero तो अल्फा बीटा हुआ ना, ठीक है सर। सर ये हो गया x square minus sir alpha plus beta, sir alpha है फोर और बीटा है माइनस का फोर, डालो सर अल्फा है फोर प्लस बीटा है माइनस का four into x plus alpha है सर फोर और बीटा है माइनस का फोर। अब सर आगे करते हैं, ये हो गया sir x square minus, sir यहां पर हो जाएगा आपके पास कितना sir four plus minus four, मतलब फोर माइनस फोर हो जाएगा zero into x, sir minus four four जो सिक्सटीन। अल्टीमेटली सर जो यहां से बचेगा वो बचेगा x square minus zero x minus sixteen, minus zero को नहीं लिख रहे तो x square minus sixteen. This is the required quadratic polynomial.
ये रिक्वायर्ड क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है सर। इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा सर? ये होगा एक्स स्क्वायर माइनस सिक्सटीन। एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। ले लिया क्या स्क्रीनशॉट? पक्का बढ़िया तरीके से? बोले सर एकदम बढ़िया बेहतरीन तरीके से ले लिया सर। अब आ जाओ, अब करते हैं सर अगला क्वेश्चन। अब सर अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है? मैंने बोला जल्दी से एक बार ट्राई करो। बोल रहा है sir, sir the zeros of the quadratic polynomial, quadratic polynomial दिया sir four x square minus four x plus three r. Sir वो अपन से जीरोस मांग रहा है। जीरोस का मतलब होता है सर एक्स की वैल्यूज, जिसको हम अल्फा और बीटा बोलते हैं प्यार से, वो मांग रहा है सर। ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल दिया हुआ है सर। ऑब्वियसली आपको भी मालूम है, मुझे भी मालूम है सर, अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी बाय ए लगाओ, माइनस बी ए और ए ये। मैंने बोला नहीं, वो जीरोस पूछ रहा है, सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरो नहीं पूछ रहा। अल्फा प्लस बीटा क्यों लगा रहे हो, अल्फा बीटा क्यों लगा रहे हो, वो तो जीरोस मांग रहा है ना, मतलब एक्स की वैल्यू मांग रहा है। हाँ सर एक्स की वैल्यू मांग रहा है, मतलब सर फैक्टराइजेशन, अरे हाँ और कोई ऑप्शन ही नहीं है, फैक्टराइजेशन ही तो पड़ा है। अच्छा ठीक है सर, ठीक है ठीक है, समझ गए। हम कुछ और ही समझ रहे थे, हम समझ रहे थे सर कि हमें सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरो चाहिए। नहीं नहीं नहीं, वहां पर उसको जीरोस चाहिए, मतलब सिर्फ अल्फा और सिर्फ क्या चाहिए उसको, बीटा चाहिए। चलो आ जाओ सर, पॉलिनोमियल है मेरे पास four x square minus four x minus three, ठीक है सर। सर जब मैंने इसको कंपेयर करा और कंपेयर करने पर सर मेरे को पता चला ए मेरे पास फोर है, बी माइनस फोर है और सी मेरे पास माइनस थ्री है। सर लगे हाथ ना मेरे को खुद पे शक होता है कभी कभी, तो वेरीफाई भी कर लें क्या प्लीज अपन सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरो को। मैंने बोला वेरीफाई में टाइम लग जाएगा। बोले सर करना तो पड़ेगा सर। मैंने बोला चलो ठीक है कर लेंगे, कर लेंगे। तो ए बी सी लिख दो, comparing it with a x square plus b x plus c. A आ जाएगा आपके पास फोर, बी आ जाएगा आपके पास माइनस का फोर और सी आ जाएगा आपके पास माइनस का थ्री। बोले बहुत बढ़िया सर। अब सर देखो ये लिया sir four x square minus का फोर एक्स माइनस का थ्री। अब सर जब मैंने इसको मल्टीप्लाई करा सर जीरो को एक इसके साथ, सर जीरो नहीं फोर को थ्री के साथ, हाँ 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 फोर को थ्री के साथ जब मल्टीप्लाई किया तो फोर थ्री जा हो गया सर ट्वेल्व, फोर थ्री जा हो गया ट्वेल्व, टू सिक्स जा, टू थ्री जा और थ्री वन जा। ठीक है सर। सर इन तीन नंबरों की मदद से फोर बनाना है, इन तीन नंबरों की मदद से फोर बनाना है। सर टू टू जा फोर, फोर और थ्री, सर टू टू जा फोर, फोर और थ्री सर सेवन, फोर चाहिए तो ये तो कैंसिल हो गया। सर ऐसा भी तो हो सकता है थ्री टू जा सिक्स, है ना, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स और टू, सर ये हो गया एक नंबर सिक्स और ये हो गया एक नंबर टू। सिक्स में से सर जब टू जाएंगे तो आपके पास फोर आ जाएंगे, बहुत बढ़िया। तो सिक्स और टू आपके पास एक ऐसे नंबर हुए जिनको माइनस प्लस करने पर मेरे पास क्या आएगा, मेरे पास आ जाएगा फोर। तो अब देखो ये हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर माइनस, यहां पर मैं क्या लिखूंगा six minus two, six minus two और यहां पर लगा दिया एक्स, यहां पर लगा दिया माइनस का थ्री। आगे की बात करें, कर लेते सर, ये हो जाएगा sir four x square minus का six x minus minus plus का टू एक्स माइनस का थ्री। अब सर यहां से लेकर यहां तक ले लें क्या, और सर यहां से लेकर यहां तक कुछ कॉमन आ रहा है। मैंने बोला क्या आ रहा है, बोले सर यहां फोर है, यहां सिक्स है, सर टू आ रहा है, ठीक है, यहां एक्स स्क्वायर है, यहां एक्स है, एक्स आ रहा है, तो सर ये हो जाएगा two x square, two x common आ रहा है सर। जैसे ही सर टू एक्स कॉमन आया तो ये टू एक्स और सर अंदर बचेगा मेरे पास टू एक्स माइनस सर ये टू एक्स और सर अंदर बचेगा मेरे पास थ्री, क्योंकि सर टू थ्री जा तो सिक्स हो जाएगा। मैंने बोला बहुत बढ़िया। अब सर आगे की बातों को समझते हैं। यहां से सर कुछ भी कॉमन ऐसा नजर नहीं आ रहा, मतलब सर वन आएगा कॉमन। सर यहां से और यहां से कुछ भी ऐसा कॉमन नहीं आ रहा था, मतलब सर वन आ गया और सर अंदर बच गया मेरे पास टू एक्स माइनस थ्री। अब ध्यान से समझना, टू एक्स माइनस थ्री है, टू एक्स माइनस थ्री यहां पर है। अब two x minus three common निकाल लो। जैसे ही two x minus three common निकाला, अंदर आ गया आपके पास टू एक्स प्लस वन। ठीक है सर, मतलब सर जीरोस क्या है, जीरो जीरोस। मैंने बोला अच्छा ये तो फैक्टर्स है, जीरोस निकालना है। अब अगर जीरोस निकालना है तो इनको क्या कर दो, जीरो के साथ इक्वेट कर दो। तो जीरो के साथ जैसे ही इक्वेट करोगे तो हो जाएगा आपके पास टू एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो, माइनस थ्री उस साइड गया तो एक्स बराबर आ गया थ्री बाय टू। और जब इसको इक्वेट करोगे जीरो के साथ टू एक्स प्लस वन बराबर जीरो, मतलब एक्स बराबर आ जाएगा वहां पर माइनस का वन बाय टू। ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा सर, एक्स बराबर three by two, three by two और एक्स बराबर माइनस का one by two. Sir option C correct होगा। लेकिन सर एक बार खुद को वेरीफाई कर ले क्या, एक बार खुद को वेरीफाई कर ले। मैंने बोला कर लो, बोले हाँ सर एक बार खुद को वेरीफाई कर लेंगे, थोड़ा सही रहेगा।
चलो, मतलब आपको सीधा सीधा सम ऑफ जीरोस चाहिए। सम ऑफ जीरोस बराबर अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस का बी बाय ए। तो अल्फा प्लस बीटा बोले तो क्या, एक अल्फा हो जाएगा, ये हो जाएगा अल्फा और ये हो जाएगा बीटा। अब सर अल्फा थ्री बाय टू है, अल्फा सर थ्री बाय टू है, ठीक है, ठीक है सर। तो ये हो गया हमारे पास three by two plus sir beta कितना है हमारे पास, तो बीटा है आपके पास माइनस का वन बाय टू बराबर माइनस का बी कितना है सर हमारे पास, तो बी है हमारे पास माइनस का फोर और सर ए कितना है हमारे पास, तो ए है हमारे पास फोर। अब सर एक बार वेरीफाई कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा sir three by two plus minus minus one by two बराबर फोर बाय फोर, फोर और फोर हो गया सर वन, ठीक है सर। सर अब इसको थोड़ा सा देखें क्या, देखो भैया सर ये आ गया डिनोमिनेटर में टू और सर थ्री माइनस वन कितना हो जाएगा हमारे पास, देखते हैं सर वन आता है क्या, तो three minus one two, two से टू चले आएगा वन बराबर वन। तो सर सम ऑफ जीरोस तो हो गया हमारे पास वेरीफाई। अब सर प्रोडक्ट ऑफ जीरो को देख लेते हैं एक बार। अब आ जाओ प्रोडक्ट ऑफ जीरो को देख लेते हैं। तो सर प्रोडक्ट ऑफ जीरोस क्या होता है हमारे पास, अल्फा बीटा बराबर सी बाय ए। क्या होता है, अल्फा बीटा बराबर सी बाय ए। अब सर अल्फा कितना है, कितना है, कितना है sir three by two, beta sir minus का one by two, alpha sir three by two, beta minus का one by two is equals to C by A. C है सर माइनस का थ्री और ए है हमारे पास फोर, माइनस का थ्री अपॉन फोर। अब देखो थ्री वन जा थ्री तो माइनस का थ्री अपॉन टू टू जा फोर बराबर माइनस का थ्री बाय फोर। खत्म सर, खत्म हो गया। सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरो बढ़िया तरीके से यही आ रहे हैं, मतलब सर यही हमारा करेक्ट ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सी। एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। हो गया, समझ गए बात को, समझ गए सर। अब देखो हमारे पास क्वेश्चन नंबर 18 क्या बोल रहा है, कर लेंगे क्या, कर लेंगे सर, एक बार ट्राई तो करके देखते हैं, एटलीस्ट वीडियो को पॉज करते हैं सर और एक बार ट्राई करके देखते हैं। चलो करो भैया, बहुत बढ़िया।
करा, करके देखा, थोड़ा बहुत बना, बना सर बना, बहुत बढ़िया तरीके से बन गया। अब एक बार आप कर दो तो हम आंसर चेक कर ले अपना। ठीक है सर। अगर अल्फा, ध्यान से समझना, अगर अल्फा और beta are the zeros of the quadratic polynomial f x बराबर आपके पास है t square minus five t plus three, है ना, then the value of alpha to the power four beta cube plus alpha cube beta to the power four. अगर एक बात ध्यान देना, अगर ये पॉलिनोमियल t है, क्योंकि t t है तो ये एफ टी होगा, एफ एक्स नहीं होगा। ठीक है सर, तो अपने को वैल्यू निकालनी है alpha to the power four beta cube plus alpha cube beta to the power four. आप बहुत ज्यादा ध्यान से समझना, इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्यूशन में हमारे पास जो पॉलिनोमियल है वो है t square minus five t plus three. ठीक है सर। सर हमें निकालना है alpha to the power four, थोड़ा साइड में लिख देंगे, लेकिन उससे भी पहले सर हमें क्या करना पड़ेगा वो समझो। हम सर ए, दो तरीके से यूज कर सकते हैं इसको। पहला तो सर हम क्या करें, फैक्टराइजेशन की मदद लें और स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म करें। मैंने बोला अगर पॉसिबल है तो कर लो। और sir splitting the middle term से हम लोग जब x आ जाएँगे, मतलब सॉरी यहां पर t है, तो जब t की वैल्यूज आ जाएँगी तो एक होगी अल्फा, दूसरी होगी बीटा। अल्फा और बीटा को डायरेक्टली डाल के सर वैल्यू आ सकती है। मैंने बोला चलो ट्राई करते हैं। सर वन मल्टीप्लाई बाय थ्री हो जाएगा सर थ्री। थ्री के सर प्राइम फैक्टर फाइंड करेंगे, सर थ्री वन जा थ्री, और सर ज्यादा से ज्यादा वन। सर सर तो थ्री और वन की मदद से सर फाइव कैसे लेके आए, फाइव कैसे लेके आए, पॉसिबल ही नहीं है सर, फाइव आना पॉसिबल ही नहीं है। अब क्या करें सर? सर यहां पर स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म तो हो ही नहीं पा रहा। अब अगर स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म हो ही नहीं पा रहा तो मैं तो बोल रहा हूं कि आप इससे क्या क्या काम निकलवा सकते हो। बोले सर मतलब, मतलब आपको मैं एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल दे रहा हूं और मैं आपसे बोल रहा हूं इससे क्या क्या काम करवा सकते हो। बोले सर देखो पहला काम तो ये था कि हम स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म खेलें और टी की दोनों वैल्यूज निकाल दें, लेकिन वो यहां पर हो नहीं पा रहा सर। मैंने बोला ठीक है, तो और क्या काम निकलवा सकते हो इससे? बोले सर और हम इससे याद आया sir, sir sum of zeros और प्रोडक्ट ऑफ जीरो निकलवा सकते हैं सर, अल्फा प्लस बीटा और अल्फा बीटा। सर कैसे, देखो मैं बताता हूं। मान लो आपके पास एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है a t square plus b t plus c, तो आप वैल्यू क्या क्या लिखते ए बी सी की? मैंने बोला वैल्यू में लिखता भाई ए बराबर वन, बी बराबर माइनस का फाइव और सी बराबर थ्री। ठीक है sir. Sir sum of zeros और प्रोडक्ट ऑफ जीरो फाइंड करते क्या? मैंने बोला हाँ करता। तो सर करो जल्दी से सम ऑफ जीरोस।
तो सम ऑफ जीरोस आपके कितने आते हैं? मैंने बोला अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस का बी बाय ए हो जाता वो, तो अल्फा प्लस बीटा मेरे पास आ जाता माइनस का बी है सर मेरे पास माइनस का फाइव और ए है सर मेरे पास वन, मतलब सर वो वन लिखने की जरूरत नहीं है, फिर भी ठीक है लिख दो। तो अल्फा प्लस बीटा हो जाता सर मेरे पास फाइव, ठीक है सर। और क्या निकाल सकते हो सर इधर से? मैंने बोला प्रोडक्ट ऑफ जीरो फाइंड कर सकता हूं। बोला करो करो sir, product of zero find करो। तो product of zero alpha beta बराबर सी बाय ए होता क्या? मैंने बोला हाँ अल्फा बीटा बराबर सी बाय होता। तो सर अल्फा बीटा उस हिसाब से आपके पास आ जाता, सी है सर आपके पास कितना, सी है सर थ्री और सर ए है वन, मतलब सर थ्री, ठीक है सर। अल्फा प्लस बीटा आ गया सर फाइव, अल्फा बीटा आ गया सर थ्री। अब सर ये जो वैल्यू निकालनी है वो निकाल लें क्या? मैंने बोला निकाल लो, यही निकालना है। बोले हाँ सर यही निकाल लेते हैं और क्या करना है। चलो अब ध्यान से समझना, अब हम लोग वैल्यू फाइंड कर रहे हैं किसकी, इसकी, with the help of alpha plus beta और अल्फा बीटा। आएगी क्या? अब सर आएगी नहीं आएगी वो मतलब नहीं है सर, बात यह है कि सर इस पॉलिनोमियल की मदद से हम जो इससे सर काम करवा सकते थे हमने वो काम करवा लिया, इसके अलावा सर इससे कोई काम हो ही नहीं पाएगा। जो काम हो रहा था सर वो इसने कर दिया ईमानदारी से, बाकी बोल दिया कि भैया देखो मैं स्प्लिट होऊँगा नहीं, है ना। हमने इनसे पूछा था क्यों सर क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल आप स्प्लिट होंगे क्या? बोले करके देख लो मैं स्प्लिट ही नहीं हो पाऊँगा, ठीक है। तो आप हमसे काम निकलवा सकते हो, सम ऑफ जीरो और प्रोडक्ट ऑफ जीरो निकलवा सकते हो। मैंने बोला ठीक है, सम ऑफ जीरो और प्रोडक्ट ऑफ जीरो निकलवा लिया। अब आगे की बात समझो, इसकी वैल्यू चाहिए alpha to the power four beta cube plus alpha cube beta to the power four. अब सर देखो इसमें से और इसमें से कॉमन पार्ट क्या रहा है सर, इधर अल्फा चार है इधर अल्फा तीन है, मतलब अल्फा तीन बार कॉमन आ गया, अल्फा क्यूब कॉमन आ गया। सर इधर बीटा क्यूब है, इधर beta to the power four है, मतलब बीटा क्यूब भी कॉमन आ गया। अब ध्यान से समझना, alpha cube alpha cube common आ गया, अंदर एक अल्फा बच गया, बीटा क्यूब तो कॉमन आ गया, ठीक है सर, प्लस लगा दो। सर इसमें से देखें, इसमें से तो अल्फा क्यूब तो कॉमन आ गया सर, बीटा चार थे तीन बीटा कॉमन आ गए, एक बीटा बचा हुआ सर, तो बीटा लिख दिया। सर इसको हम लोग थोड़ा सा सेट करके ये भी लिख सकते हैं। मैंने बोला क्या, देखो sir alpha cube beta cube मतलब alpha beta whole cube, alpha beta whole cube और अल्फा प्लस बीटा। सर आपको कुछ कुछ समझ आया? मैंने बोला नहीं आया। बोले सर देखो ये सर प्रोडक्ट ऑफ जीरोस आ गए और सर देखो ये सम ऑफ जीरोस आ गए। मैंने बोला यार वाह यार, मतलब सीधा सीधा प्रोडक्ट ऑफ जीरो और अल्फा प्लस बीटा उठा के डालो, आंसर आ गया। बोले वही तो, वही तो सर, अल्फा बीटा है थ्री, थ्री का क्यूब करना पड़ेगा, अल्फा प्लस बीटा है फाइव, फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। सर थ्री थ्री जा नाइन, थ्री जा ट्वेंटी सेवन मल्टीप्लाई बाय फाइव, सर सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फाइव टू जा टेन और थर्टीन, कितना हो जाएगा आपके पास वन थर्टी फाइव। अरे सर मल्टीप्लाई एक बार अच्छे से करो। मैंने बोला सही तो किया है, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फाइव टू जा टेन और थर्टीन, वन थर्टी फाइव। बोले तो ऑप्शन क्यों नहीं आ रहा? बोले आ तो रहा है सर, सी ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, है ना। ये हो गया था प्रोडक्ट और ये हो गया था सम, और बस उसी की मदद से हमने इसकी वैल्यू फाइंड कर दी। हो गया क्या? हो गया सर, क्लियर कर दे? हाँ सर क्लियर कर दीजिए। और सर अब बताइए क्वेश्चन क्या है। सर मजा आ रहा है, बहुत मजा आ रहा है सर क्वेश्चन करने में। और बताइए सर कौन सा क्वेश्चन है? मैंने बोला ये है क्वेश्चन नंबर 19। हाँ सर अभी करके देता हूं सर, बढ़िया तरीके से कर रहा हूं सर। पढ़ लूं क्या? मैंने बोला पढ़ लो। बोले सर आप थोड़ा साइड हट जाइए। मैंने बोला लो हट गया। सर स्क्रीन को पॉज कर लेता हूं और पढ़ता हूं। अच्छा ऐसा है, ठीक है सर। अब आप एक बार पढ़ा दोगे क्या? मैंने बोला पढ़ा दूंगा। बोले सर अगर अल्फा और beta are the zeros of the polynomial ये है, then the value of alpha minus beta का होल स्क्वायर। सर पॉलिनोमियल ये है और वैल्यू इसकी पूछ रहा है। सर मुझे क्या लग रहा है अंदर ही अंदर से, जब ये सर ऐसी वैल्यूज पूछता है ना तब सर मुश्किल हो जाता है स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म करना। मैंने बोला बिल्कुल सही सोच रहे हो आप, बिल्कुल सही सोच रहे हो, ऐसा ही होता है। जितने भी क्वेश्चन ऐसे आए ना कि alpha square plus beta square की वैल्यू निकालो, one upon alpha plus one upon beta की वैल्यू निकालो, one upon alpha square plus one upon beta square की वैल्यू निकालो, तो हमेशा ऐसा ही होगा, है ना। हमेशा क्या होगा, ऐसा ही होगा। अभी आप लोगों को ये निकालना है ना, हम लोग इसमें एक काम करते हैं, क्वेश्चंस को बढ़ा देते हैं, बढ़ा देते हैं मतलब मैं आपको पूरा एक बार अच्छे तरीके से रिवीजन करवा दूंगा। यहां से alpha square plus beta square निकाल के देखेंगे अभी क्या अभी, यहीं से ही हम अपन लोग one upon alpha square plus one upon beta square की भी वैल्यू निकाल के देखेंगे अभी क्या अभी, और साथ ही साथ हम लोग देखेंगे अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर ठीक है, और क्या देखें बताओ सर, एक वो alpha to the power four plus beta to the power four, अभी क्या अभी देख लो। मैंने बोला ठीक है, और क्या देखना है बताओ। बोले सर इतना काफी है मेरे ख्याल से, है ना, इतना काफी है, चलो ठीक है, और याद आएगा तो और बता देना। अभी सर इतना ही करके देखते हैं। अब सर इस क्वेश्चन को थोड़ा पीछे लेके चलते हैं और सर हम लोग इधर लिखते हैं बढ़िया तरीके से। पहले सर उस क्वेश्चन से निपट लेते हैं, फिर बात की बात करेंगे। अल्फा और बीटा जीरोस है, x square plus seven x plus three के, ये लिखा मैंने x square plus seven x plus three, और इनके जीरोस हैं अल्फा और बीटा। मतलब सर अगर ये स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म से सॉल्व हो जाएगा तो अल्फा एक्स की दो वैल्यूज आ जाएंगी और उसको हम अल्फा और बीटा बोल देंगे। लेकिन सर यहां से थ्री वन जा थ्री, तो सर थ्री के प्राइम फैक्टर निकाले तो दो या थ्री और वन, उसकी मदद से सर सेवन तो आ ही नहीं पा रहा। मैंने बोला नहीं आ पा रहा तो ये स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म तो इसमें नहीं लगेगा। मतलब ये question splitting the middle term से तो नहीं हो पाएगा। अब जब ये स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म से नहीं हो पाएगा तो हमने क्या सोचा कि हम इस पॉलिनोमियल में से जितना काम निकलवाएंगे उतना काम निकलवाएंगे। अच्छा सर, तो सर ज्यादा से ज्यादा आप क्या ही काम निकलवाओगे सर, आप इसको कंपेयर कर लोगे a x square plus b x plus c से, ठीक है सर। ए आपके पास आ जाएगा कितना वन, बी आपके पास आ जाएगा कितना सेवन, सी आपके पास आ जाएगा कितना थ्री। और सर फिर आप ज्यादा से ज्यादा क्या कर लोगे, आप निकालोगे सर सम ऑफ जीरोस को, जो कि सर हो जाएगा आपके पास अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस का बी बाय ए, है ना सर, यही करोगे सम ऑफ जीरोस बराबर अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस का बी बाय ए। तो अल्फा प्लस बीटा आ गया आपके पास कितना सर, माइनस बी है सर सेवन और ए है सर वन, तो अल्फा प्लस बीटा आ गया आपके पास माइनस का सेवन। अब सर आप निकालो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस को, तो प्रोडक्ट ऑफ जीरो हो जाएगा सर अल्फा बीटा बराबर सी अपॉन ए। तो सर अल्फा और बीटा, सर अल्फा आपके पास है नहीं, बीटा आपके पास है नहीं, वही तो हम लोग निकाल रहे हैं सर। तो लो अल्फा बीटा आ जाएगा सर आपके पास, सी है सर आपके पास थ्री और ए है सर वन, वो जो कि लिखने की जरूरत नहीं लग रही। तो सर ये आपके पास हो गया पूरा काम। अब आ जाओ सर एक बात समझते हैं अपन चीजों को लेके। मैंने बोला क्या अब जब उसने वैल्यू हमको निकालने को बोली तो वैल्यू उसने कौन कौन सी बोली? उसने बोली अल्फा माइनस बीटा का होल स्क्वायर। आ जाओ यहीं निकाल के देते हैं उसको, अल्फा माइनस बीटा का होल स्क्वायर। अब अल्फा माइनस बीटा का होल स्क्वायर होता क्या है? तो सर ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है? सर अल्फा माइनस बीटा का होल स्क्वायर होगा आपके पास alpha square plus beta square minus two alpha beta. अब सर देखो, सर आप इसकी जगह पे मालूम है क्या लिख सकते हो? मैंने बोला क्या? सर आप इसकी जगह पे लिख सकते हो अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta. कैसे? तो उसके लिए इधर देखो, देखो समझना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। आपके पास सीधा सिंपल ए प्लस बी का होल स्क्वायर कितना होता है? बोले सर होता है A square plus two A B plus B square होता है ना। मैं बोल रहा हूं कि आप इसको इधर शिफ्ट कर दो तो ये तो हो जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस का टू ए बी, तो उस हिसाब से हो जाएगा A square plus B square. तो उस हिसाब से हम लोग A square plus B square को ये पूरा लिख सकते हैं। अब इसी को अल्फा और बीटा से एक्सचेंज कर दो, तो ए को कर दिया अल्फा से, बी को कर दिया बीटा से, अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta बराबर अल्फा का स्क्वायर प्लस बीटा का स्क्वायर। ठीक है सर, समझ गए बात को। अब सर इसको तो हमने ये लिख दिया, साथ ही साथ जो सर ये हमारा था माइनस का टू अल्फा बीटा ये लगा दिया। आगे की बात करते हैं सर, ये हो जाएगा अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta minus two alpha beta minus का फोर अल्फा बीटा। सर ये तो है हमारे पास सम ऑफ जीरोस, और सम ऑफ जीरोस है सर हमारे पास माइनस का सेवन, तो ये हो गया माइनस का सेवन का whole square minus four into alpha beta है सर हमारे पास थ्री, तो सर ये लगा दिया मैंने थ्री। सर माइनस का सेवन का स्क्वायर हो गया मेरे पास forty nine minus four three jar sir twelve, तो उस हिसाब से सर ये हमारे पास आ गया थर्टी सेवन। थर्टी सेवन आ गई सर इसकी वैल्यू कितनी आ गई, थर्टी सेवन आ गई। एक बार जल्दी से ऑप्शन देखो, क्या देखोगे, लो जल्दी से देखो ये आ गया थर्टी सेवन। एक बार क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लो, ये वाले अपन अभी करेंगे, अभी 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 करेंगे, अभी करेंगे, है ना, ठीक है। जल्दी से एक बार स्क्रीनशॉट ले लो। अच्छा थोड़ा सा और हट जाऊं, लो भैया ले लिया, ले लिया सर। ये इसका सोल्यूशन था, हो गया क्या, हो गया सर। चलो अब एक एक करके अपन एक एक को समझते हैं, एक एक को समझते हैं। मैं यहां पर पूरा रब कर रहा हूं, फिर आप लोग बताना कि अब हमें क्या करना है।
बोले सर अब ले आओ आप क्वेश्चन जो पीछे आपने लिखे हैं, alpha square plus beta square वाला ना, ठीक है सर। सर आप ही का क्वेश्चन है ये और इसी हिसाब से निकालेंगे, alpha square plus beta square. ध्यान रखना जो ये है क्वेश्चंस, इनका इस क्वेश्चन से कोई नाता नहीं है, ये किशोर सर के क्वेश्चन है ना, ये किशोर सर के क्वेश्चन है और वो हम लोग अभी यहीं करेंगे, ठीक है ठीक है। Alpha square plus beta square निकालना है, alpha square plus beta square निकालना है। Sir alpha square plus beta square को तो डायरेक्टली ये लिख सकते हैं, मैंने बोला हाँ लिख सकते हैं, अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta. जब भी ऐसे तरीके के क्वेश्चन आएँगे, ध्यान से समझ लो, जब भी ऐसे तरीके के क्वेश्चन आएँगे दिमाग में एक बात बैठानी है कि हमें अगर इन क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो इन्हीं क्वेश्चन से हमको सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरो बनाना पड़ेगा। इन्हीं क्वेश्चन की मदद से हमें सम ऑफ जीरो और प्रोडक्ट ऑफ जीरो बनाना पड़ेगा, इन्हीं को बनाना पड़ेगा सम ऑफ जीरो और प्रोडक्ट ऑफ जीरो। जैसे कि मेरे को मिला question alpha square plus beta square. अब मेरे पास ना तो अल्फा है ना तो बीटा है, लेकिन मैंने इनको सम ऑफ जीरो और प्रोडक्ट ऑफ जीरो में बना दिया। देखो देखो देखो, ये मिलेगा सम ऑफ जीरो की नहीं? हाँ सर, ये हो गया सम ऑफ जीरोस। और ये प्रोडक्ट ऑफ जीरो है कि नहीं? हाँ सर, ये है प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। तो बस हमने इसको ऐसे में क्यों बनाया? क्योंकि सर आपके पास जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल था आप उससे दो ही काम तो कर पाए। मैंने बोला क्या क्या? बोले सर आप उससे सम ऑफ जीरो निकाल पाए, आप उससे प्रोडक्ट ऑफ जीरो निकाल पाए, इसके अलावा तो आप उससे कुछ भी नहीं कर पाए। मैंने बोला हाँ। तो सर सम ऑफ जीरोस आपके पास है माइनस का सेवन, उठाओ सर और डाल दो, माइनस का two alpha beta sir product of zero आपके पास थ्री है, लो डाल दो। सर सेवन का square forty nine minus six forty three sir, मतलब सर इसकी वैल्यू कितनी है आपके पास फोर्टी थ्री। एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, इसकी वैल्यू इस क्वेश्चन के हिसाब से फोर्टी थ्री आएगी। हो गया सर स्क्रीनशॉट। अब स्क्रीनशॉट हो गया तो एक एक करके हम वैल्यूज भी लिखते जाएँगे। इसकी वैल्यू हम लोगों ने इसी क्वेश्चन के हिसाब से कितनी कैलकुलेट करी, फोर्टी थ्री। अब आ जाओ one upon alpha square plus one upon beta square को देखते हैं।
है ना, इसी क्वेश्चन के हिसाब से। और अगर ये क्वेश्चन कर लिया तो कोई भी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होगा, आप उससे सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरो तो फाइंड कर लोगे। बात को समझो, आपके पास कोई भी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होगा, मुझे इतना तो भरोसा है आप उससे सम ऑफ जीरो और प्रोडक्ट ऑफ जीरो तो फाइंड कर सकते हो। अरे सर सिंपल तो है, अगर सम ऑफ जीरो और प्रोडक्ट ऑफ जीरो फाइंड कर लिया तो काम तो हम सेम ही कर रहे हैं, डाल रहे हैं सम, सम ऑफ जीरो और प्रोडक्ट ऑफ जीरो को, और क्या ही कर रहे हैं हम। हाँ सर, बस आप सर बढ़िया तरीके से हमें समझा देते हैं sir, thank you so much कि सर आप ना क्वेश्चन की भी क्वेश्चन कर देते हैं। मैंने बोला क्या? बोले सर क्वेश्चन में भी क्वेश्चन बढ़ा देते हैं, हमको एक क्लियरिटी दे देते हैं। अब सर ऐसे ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में जरूर देखने को मिलते हैं, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में जरूर देखने को मिलते हैं सर। ये तो सर फाइव स्टार नहीं, ये सुपर स्टार है, है ना। देखो भैया स्टार बना देते हैं, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये सारे तो बहुत ज्यादा ध्यान से समझना अपने को। चलो अब one upon alpha square plus one upon beta square, one upon alpha square plus one upon beta square. अब अपने पास ना तो अल्फा है ना तो बीटा है, है ना, अपने पास ना तो अल्फा है ना तो बीटा है, लेकिन हम लोग क्या कर सकते हैं, हमें इससे जबरदस्ती करके क्या बनवाना पड़ेगा, अल्फा प्लस बीटा और अल्फा बीटा, क्योंकि हमें चाहिए सम ऑफ जीरो और प्रोडक्ट ऑफ जीरो इससे। अब सर ज्यादा से ज्यादा हम क्या कर सकते हैं, इसका एलसीएम ले सकते हैं। ले लो भैया एलसीएम, एलसीएम सर आ जाएगा alpha square beta square. Sir इसके पास अल्फा स्क्वायर है लेकिन बीटा स्क्वायर नहीं है, लो लगा दिया बीटा स्क्वायर। सर इसके पास बीटा स्क्वायर तो है लेकिन अल्फा स्क्वायर नहीं है, लो लगा दिया अल्फा स्क्वायर। ठीक है सर। सर अब अभी भी सर ये नहीं हो पाएगा। मैंने बोला क्यों? बोले सर देखो ना, ये sir beta square plus alpha square है, इसको sir alpha square plus beta square लिख दिया, upon sir alpha square, alpha square beta square को सर अल्फा बीटा का होल स्क्वायर लिख दिया। सर माना नीचे आपका प्रोडक्ट ऑफ जीरो तो बन रहा है, लेकिन सर ऊपर देखो alpha square plus beta square बन रहा है, अल्फा प्लस बीटा थोड़ी ना बन रहा। मैंने बोला एक बात समझो, alpha square plus beta square को alpha square plus beta square को क्या मैं ये पूरा पार्ट लिख सकता हूं? हाँ सर, हाँ हाँ हाँ, अरे बढ़िया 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 बढ़िया। तो देखो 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 sir, alpha square plus beta square को आपने लिखा अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर माइनस का two alpha beta whole upon alpha beta का होल स्क्वायर। अब सर बचा ही क्या, सीधा तो वैल्यू डालनी है। तो मैंने बोला ध्यान से समझो, ध्यान से समझना, पहले मैं यहां पर लिख देता हूं बढ़िया तरीके से कि रहने दूं, रहने दो सर, हमें मालूम है कि यहां पर ये जो है अल्फा प्लस बीटा ये सम है और अल्फा बीटा हमारे पास प्रोडक्ट है, तो सीधा वैल्यू डाल दूं? हाँ सर सीधा वैल्यू डाल दो, पक्का ना? हाँ सर डाल दो, ये मालूम है अल्फा प्लस बीटा सम होता है, अल्फा प्लस बीटा सम होता है और अल्फा बीटा सर प्रोडक्ट होता है, हमें मालूम है, आप सर डाल दीजिए वैल्यू। मैंने बोला ठीक है। अल्फा प्लस बीटा माइनस का सेवन है, माइनस का सेवन है सर, इसका square minus two into alpha beta है सर प्रोडक्ट ऑफ जीरो जो कि सर थ्री है, ये डाला मैंने three upon alpha beta sir product है जो कि है थ्री, लो सर डाल दिया थ्री का स्क्वायर। आगे की बात समझते, माइनस सेवन का स्क्वायर हो जाएगा हमारे पास कितना, फोर्टी नाइन, थ्री टू जा सिक्स और सर थ्री का स्क्वायर नाइन, सर ये हो जाएगा आपके पास फोर्टी थ्री अपॉन नाइन। ये हो गया sir one upon alpha square plus one upon beta square की वैल्यू। कुछ भी नहीं किया, देखो सिंपली जो कर सकते थे वो किया, alpha square beta square, alpha square plus beta square, sir इसको सीधा कर दिया। सीधा करने के बाद ये पता चला कि हम alpha square plus beta square को अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta लिख सकते हैं upon alpha beta whole square. Alpha plus beta का होल स्क्वायर हमारे पास माइनस सेवन था, डाल दिया। अल्फा बीटा हमारे पास थ्री था, हमने वो भी डाल दिया। माइनस सेवन का square forty nine, two three जा सिक्स, थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर्टी नाइन में से सिक्स गया सर, हमारे पास आया forty three, forty three upon nine हो गया सर, क्लियर हो गया सर, बहुत बढ़िया। तो सर इसकी जो वैल्यू आई वो आई हमारे पास फोर्टी थ्री बाय नाइन, ठीक है, कितनी आई फोर्टी थ्री बाय नाइन, इधर लिख देते हैं। अब सर अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर निकाल के देख लेते हैं, चलो जल्दी से अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर निकाल के देख लेते हैं। बढ़िया सर, एक ही क्वेश्चन से सर प्रैक्टिस हो जा रही है, मजा आ रहा है सर। मैंने बोला भैया यही तो काम है Magnet Brains का कि आप लोगों के कंसेप्ट तो क्लियर करते ही हैं, साथ ही साथ और बढ़िया तरीके से कंसेप्ट क्लियर करते हैं। एक बात बता रहा हूं, ध्यान से सुनना, ये क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेगा ही मिलेगा, लिख के ले लो मुझसे, लिख के दूं, ये लिख दिया मैंने, स्टार बना दिया, ये इंपॉर्टेंट है, है ना, करने ही करने, कर लेंगे सर, पक्का कर लेंगे। चलो अब अपन लोग आगे की बात कर लें, क्या अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर निकालोगे? लो निकालो अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर।
जल्दी से मैं थोड़ा सा आप लोगों को टाइम दे रहा हूं, आप लोग निकालो अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर। ठीक है सर, एक बार निकाल तो लिया है, अब आप एक बार चेक कर लो। मैंने बोला चलो चेक कर लेते हैं। अल्फा प्लस बीटा तो डायरेक्टली दिया हुआ है ना, अल्फा प्लस बीटा तो डायरेक्टली दिया हुआ है माइनस का सेवन, उसी का होल स्क्वायर करना है। सर माइनस सेवन का स्क्वायर मतलब आपके पास फोर्टी नाइन, खत्म, फोर्टी नाइन। अब sir alpha to the power four plus beta to the power four निकाल लेते हैं। और क्वेश्चन बढ़ा दें क्या इधर? ठीक है चलो, अब कौन सा वाला निकालना था अपने को? Alpha to the power four plus beta to the power four, alpha to the power four plus beta to the power four कैसे करेंगे sir? Alpha to the power four plus beta to the power four को हम लोग एक काम करते हैं कि सर इनके भी स्क्वायर के स्क्वायर बनाते हैं। मैंने बोला मतलब कैसे? बोले सर देखो अल्फा स्क्वायर का भी होल स्क्वायर लिख सकते हैं और सर इसको बीटा स्क्वायर का भी होल स्क्वायर लिख सकते हैं। अब सीधा सिंपल आप अल्फा स्क्वायर को अभी थोड़ी देर के लिए बोल दो पी और बीटा स्क्वायर को अभी थोड़ी देर के लिए बोल दो क्यू, तो ये हो जाएगा पी का स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा क्यू का स्क्वायर। अब आप जानते हो कि जैसे alpha square plus beta square को अपन अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta लिखते हैं। ध्यान से समझना, alpha square plus beta square को हम लोग अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta लिखते हैं। वैसे ही सर इसको P square plus Q square को हम लोग पी प्लस क्यू का whole square minus two P Q लिख सकते हैं। मैंने बोला लिख सकते हो, तो सर लिख देते सर। इसी को हम लोग क्या लिख रहे हैं सर, पी प्लस क्यू का whole square minus two P square Q square. Sir ऐसा पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर थोड़ी ना आएगा। मैंने बोला तो बोले पी क्यू आएगा सर, पी क्यू। देखो sir P square plus Q square को पी प्लस क्यू का whole square minus two P Q. ठीक है, अब ऐसा अगर हुआ तो आपके पास फिर आप क्या करोगे, आप लोग पी और क्यू की जगह पे क्या डाल दोगे, अल्फा और बीटा का होल स्क्वायर। लेकिन सर उससे भी पहले हम लोग एक काम कर सकते हैं। मैंने बोला क्या? बोले सर इसको खोल सकते हैं। मैंने बोला नहीं खोलना मत, खोलोगे तो गलती कर दोगे। पी की जगह आप लोग डालो अल्फा स्क्वायर प्लस क्यू की जगह आप लोग डालो बीटा का स्क्वायर और कर दो whole square minus two P Q, और पी और क्यू की जगह पे अब डाल दो आपका अल्फा स्क्वायर और beta square. Alpha square plus beta square कितना हो जाएगा आपके पास, alpha square plus beta square आपके पास हो जाएगा फिर से अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta.
इसी को आपने ये लिखा है ना, माइनस टू अल्फा बीटा का होल स्क्वायर। समझ में आ रही है बात, बड़े ही प्यारे तरीके से, बड़े ही सुंदर तरीके से, है ना, ठीक है। अब हमें क्या करना है, सिंपली इसको क्या करना है, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू डालनी है, तो डाल देते हैं। अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू है माइनस का सेवन, इसका स्क्वायर कर दो, माइनस टू अल्फा बीटा बोले तो two into three minus two alpha beta बोले तो थ्री, थ्री का स्क्वायर करना पड़ेगा, माइनस सेवन का स्क्वायर हो जाएगा हमारे पास forty nine, minus six minus three का स्क्वायर नाइन टू जा एटीन। अब ध्यान से समझना, यहां पर एटीन और सिक्स कितना हो गया आपके पास ट्वेंटी फोर, जब ट्वेंटी फोर माइनस होगा तो कितना बचेगा ट्वेंटी फाइव। सिंपल है, सिंपल है सर। इसकी वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास ट्वेंटी फाइव आ गई। अब सर इसकी वैल्यू एक बार निकालो, तो मैंने बोला इसकी वैल्यू अब आप लोग होमवर्क में निकालो और मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, वरना ये वीडियो बहुत ज्यादा बड़ा हो जाएगा, है ना। क्लियर हो गया, क्योंकि बीस क्वेश्चन करने अपने को। सर बीस नहीं थे, थे तो वैसे दस। ठीक है, एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, ये वाला स्क्रीनशॉट है, ले लिया। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। अब सर जैसे ही हम लोग आगे बढ़े तो सर हमने देखा हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तैयार बैठा हुआ था। अब जैसे ही हम लोगों ने ट्वेंटी से बात करी, बोले भैया तुम क्या चाहते हो, तो एक बार जरा देखो अपने नजरिए से, वीडियो पॉज करो, एक बार पढ़ो। ठीक है सर, वीडियो पॉज किया, पढ़ा एक बार। अब सर आप बताओ, मैंने बोला देखो, if k is any non zero constant, अगर k कोई भी एक नॉन जीरो कांस्टेंट है, देन द क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल जिसके जीरोस आपके टू और माइनस सिक्स है, जिसके जीरोस आपके टू और माइनस सिक्स है, मतलब जीरोस बोल रहा है, अल्फा प्लस बीटा नहीं, ऐसा मत समझना कि ये आपका सम ऑफ जीरोस है, नहीं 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 नहीं, ये आपका सम ऑफ जीरोस नहीं है, ये आपके जीरोस है। जीरोस बोले तो, जीरोस बोले तो एक्स की वैल्यूज, और आप लोग बोल सकते हो अल्फा और बीटा, समझ रहे हो, और आप लोग बोल सकते हो अल्फा और बीटा। ठीक है, अब टू और माइनस सिक्स से अपने को क्या काम करना है, सिंपल सी बात है, ये हो जाएगा अल्फा, ये हो जाएगा बीटा। अपने को फॉर्म करना है quadratic polynomial. Quadratic polynomial form करने के लिए हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला होता है sir k in bracket x square minus sum of zeros multiply by x plus product of zeros, plus product of zeros. मतलब क्या? मतलब हमें क्या चाहिए रहेगा, x square minus sum of zeros बोले तो alpha plus beta multiply by x plus product of zeros alpha beta. अब यहां से अल्फा प्लस बीटा और अल्फा बीटा की वैल्यू फाइंड कर लो। चलो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू फाइंड कर लो। अल्फा है हमारे पास टू और बीटा है हमारे पास माइनस का सिक्स, तो ये हो जाएगा हमारे पास माइनस का फोर, और अल्फा बीटा हो जाएगा हमारे पास टू और सिक्स माइनस का ट्वेल्व। ध्यान से समझना, अल्फा प्लस बीटा बोले तो two plus minus six minus four, और अल्फा बीटा मतलब हमारे पास two multiply by minus six is minus का ट्वेल्व। अब आ जाओ आगे की बात करते हैं। K multiply by x square minus alpha plus beta तो सर हमारे पास माइनस का फोर है, multiply by x plus alpha beta sir हमारे पास माइनस का ट्वेल्व है, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारे पास कितना, k multiply by x square plus four x minus twelve. ये हमारे पास क्या हो गया, रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल हो गया। ये हमारे पास कौन सा पॉलिनोमियल, अच्छा टाइप कौन सा है इसका, सर ऑब्वियसली क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल ही है। क्या है ये, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। अब एक बार ऑप्शन चेक करो, दोनों प्लस में नहीं है, दोनों माइनस में नहीं है, एक प्लस एक माइनस में यही है, सी ऑप्शन करेक्ट है। देख लो जरा, देख लिया, आगे बढ़ सकते हैं क्या? बिल्कुल बढ़ सकते हो सर। चलो बस अब आगे क्या होगा आप लोग खुद सोचिए। ट्वेंटी क्वेश्चन था, लास्ट क्वेश्चन था, अब तो ये खत्म हो गया। कैसा लगा आप लोगों को? हम लोगों ने पॉलिनोमियल के mcq पूरे अच्छे तरीके से कर लिए। एक पार्ट में वन टू टेन देखे, अगले पार्ट में इलेवन टू ट्वेंटी देखे, बीस mcq हो गए, सारे ही तरीके के क्वेश्चंस ले लिए। अब आप लोगों का काम क्या है? अब सर हमारा काम शुरू हो जाता है यहां से। अब सर हम लोग यहां से क्या करेंगे, प्रैक्टिस से प्रैक्टिस करेंगे। और सर अगर नहीं समझ में आएगा तो क्या करेंगे सर, जो वीडियोस आपने डाले ना, जैसे सर आपने इंट्रोडक्शन डाला, आपने सर ज्योमेट्रिकल मीनिंग डाला, आपने सर एक्सरसाइजेज एग्जांपल ncert के डाल दिए, सर आपने relationship between zeros and coefficient डाला, सर आपने दो टॉपिक और पढ़ाए हैं, values of an expression in a quadratic polynomial और सर अननोन वैल्यू वाला एक पढ़ाया सर आपने, तो सर उस पर भी आपने क्वेश्चंस करवाए, साथ ही साथ सर mcq भी मजेदार वाले थे सर, भरपूर बढ़िया मजा आ गया। तो सर ये चीजें आपने पढ़ाई हैं। अब सर ये चीजें पढ़ाई सर इतने में सफिशिएंट है क्या? मैंने बोला इतने में सफिशिएंट तो है, लेकिन आपको और प्रैक्टिस करनी है।
बोले सर और प्रैक्टिस बोले तो मैंने बोला आर डी शर्मा उठा लो अब, आर एस अग्रवाल उठा लो अब, और भी बहुत सारी बुक्स जो भी दिख रही है ना, प्रीवियस क्वेश्चंस लगाना शुरू करो। रियल नंबर हो गया प्रीवियस ईयर लगाओ, पॉलिनोमियल हो गया प्रीवियस ईयर लगाओ, है ना। ठीक है सर, तो बस आज के सेशन में इतना ही। जैसा कि आप लोगों को मालूम है Magnet Brains प्रोवाइड करता है आप लोगों को 100% क्वालिटी और फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक। अगर मैं बात करूं हमारे कुछ टॉप कोर्सेज जो कि इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम में अवेलेबल है, जो कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, साथ ही साथ वैदिक Maths, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। आप लोग हमारा यूट्यूब चैनल जरूर विजिट करिए और अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। और भैया ये वीडियो अगर पसंद नहीं आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना, और पसंद आया तो, तो और लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। और सर हमारा एक ऐप है Magnet Brains के नाम से, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट विजिट कर लीजिए, लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए। आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पे। और अगर आप लोग हमारे E-Notes या ई बुक्स को अवेल करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हैं। आज के सेशन में इतना ही सर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ध्यान रखें और एक सेकंड सुन के जाओ कि पढ़ाई करते रहें। Bye bye.